17 साल की शफीलिया एहमद को उसी के माबाप ने बड़ी निर्मम्ता से मार डाला अपनी ही आुलाद को इस दमपती ने इसलिए मौत के घाट उतार दिया क्योंकि उन्हें अपनी बेटी का रहनसन पसंद नहीं था दमपती को लगता था कि शैफिला छोटे कपड़े पहन कर गलत धंदा करने लगी है शफीलिया एहमद के पिता इफ्तिखार एहमद की शादी एक देनिश महिला से हुई थी जिससे उनका एक बेटा था पाकिस्तान में रिष्टेदार के दबाव के आगे जुक कर उन्होंने अपनी चचेरी बेहन फरजाना से दूसरी शादी की थी शादी के कुछ बाद ही शफीलिया एहमद का जन्म जुलाई 1986 में वेस्ट यॉर्कशायर के ब्रैडफोर्ड में हुआ था शफीलिया के जन्म के तुरंद बाद ही परिवार शहर वॉरिंगटर में रहने चले गए शफीलिया पढ़ाई में अच्छी थी वह एक वकील बनना चाहती थी इफ्तिखार एहमद का परिवार छुट्टियों में पाकिस्तान आ जाता था बात 2003 की है पाकिस्तान की यात्रा के दौरान शफीलिया ने ब्लीच पी लिया था जिसे आत्मात्या का प्रयास बताया गया था शफीलिया को तीन महिने से अधिक समय तक अस्पताल में भरती रहना पड़ा उसके मातापिता ने दावा किया कि यह एक साधारन गलती थी और रात के अंधेरे में शफीलिया को समझ नहीं आया कि वह ब्लीच है शफीलिया ने माउटवाश समझ कर ब्लीच पी लिया था मीडिया रिपोर्टों के अनुसार शफीलिया ने अस्पताल में रहते हुए एक अन्य मरीज से कहा कैसे उसके मातापिता ने उसकी शादी उसके चचेरे भाई से करने की कोशिश की थी मुझे वह लड़का पसंद भी नहीं है उसने आगे कहा उसके माता पिता ने उसे पाकिस्तान ले जाने के लिए नशीला पदार्थ दिया था हाला कि उसके माता पिता ने इस बात से इंकार किया था 27 मई 2003 को शैफिलिया वापस वॉरिंग टन आ जाती है फिर से कॉलेज जॉइन कर लेती है पढ़ाई के साथ साथ पार्ट टाइम जॉब भी शुरू कर देती है 18 सितंबर 2003 को ग्रेट सैंकी हाई स्कूल की टीचर जोआन कोड ने शैफिलिया के छोटे भाईबनों को उसके लापता होने के बारे में चर्चा करते हुए सुना था टीचर जोआन कोड ने जब उसके माता-पिता से पूछा तब माता-पिता ने कहा शैफिलिया एक हफ़ते से ही घर नहीं आई है स्कूल की टीचर सोचती है उनकी बेटी एक हफ़ते से घर से गायब है और इस बारे में अब तक पुलीस में कंप्लेन दर्ज नहीं करवाई थी शैफिलिया की टीचर जोआन कोड इसकी जानकारी पुलीस को देती है पुलीस की एक टीम जाच पड़ताल के लिए शैफिलिया के घर आती है उसके बाद से ओ नजर नहीं आई है, इस पर पुलीस वाले कहते हैं, जब आपकी बेटी एक हपते से गायब है, तो आपने अब तक पुलीस में शिकायत क्यों नहीं करवाई? इस पर शफीलिया के माता-पिता जवाब देते हैं कि ऐसा पहली बार नहीं है, जब शफीलिया घर से गायब हुई है, बलकि ऐसा पहले भी कही बार उसके साथ हो चुका है, इस बात की पुस्टी करने के लिए पुलीस रिकॉर्ड की जाँच करती है, तब पता चलता है वास् 1998 में अपनी छोटी बहन के साथ घर से गायब हो गई थी, शफीलिया के माता-पिता ने भी तब मिसिंग रिपोर्ट दर्स करवाई थी, हाला कि तब शफीलिया श्याम होते होते घर वापस आ गई थी, पुलीस रिकॉर्ड के मुताबिक दूसरी बार 25 नवंबर 2002 को घर से भ शफीलिया एक पार्क में बैठी मिलती है, पुलीस रिकॉर्ड के मुताबिक तीसरी बार 3 फरवरी 2003 को अपने एक दोस्त के साथ घर छोड़ कर भागी थी, इस बार शफीलिया दो दिन तक घर वापस नहीं आती है, फिर 5 फरवरी 2003 को अनात लोगों के लिए बनाए हुए से से एक दोस्त करते हैं. कुछ ही दिनों के बाद गायब हो जाती है। की मांग जारी रखते हैं। पुलीस धीरे धीरे अपनी जाच आगे बढ़ाती है। शफीलिया के घर से पुलीसवानों को शफीलिया की लिखी हुई बहुत सारी कविताएं और लेख मिलते हैं। कविताओं से पता चलता है, ओ अपने घर के मोहोल से खुश नहीं थी, शफीलिया की कविताएं लोगों तक पहुचती है, तब ये मामला और भी गहरा होने लगता है। और पुलीसवानों पर शफीलिया को ढूंदने का दबाव बहुत जादा बढ़ने लगता है। की फुटेज में दिख रही लड़की शफीलिया एहमद है। ये तस्वीर लड़की गायब होने के कुछ दिन बात की थी, जब शफीलिया के माता पिता अपनी बेटी की पहचान कर लेते हैं, तब पुलीसवाले ये मान लेते हैं, शफीलिया एहमद जिन्दा तो है, इस कह शफीलिया एहमद नहीं है। के घर पर कही जगा ओडियो रिकॉर्डिंग डिवाइस लगा देती हैं, पुलीसवाले ओडियो रिकॉर्डिंग जब सुनते हैं, तब उसके पिता को यह कहते हुए रिकॉर्ड हो गया था कि यूके में सिस्टम सबूत पर काम करता है, और बिना सबूत के, भले ही तुम 40 लोगों को मार डालो, जब तक सबूत नहीं मिल जाता, वे तुम्हें कुछ नहीं कर सकते। इसके अलावा डिवाइस में शफीलिया अहमद पर यह चर्चा करते हुए भी रिकॉर्ड हुआ कि अगर पुलीस को कार में डिने सैंपल मिले तो क्या होगा। यह सब सुनने के बाद पुलीसवानों को इफ्तिखार अहमद पर शक होने लगता है। जाज परताल में इनके खिलाफ कुछ ना कुछ सबूत निकाल ही लेंगे। इफ्तिखार और उनकी पत्नी फरजाना ने इस हत्या से इनकार किया। शफीलिया के मुँ में बैड डाल कर उनका दम घुणते देखा था, लेकिन साथ साल तक वो चुप रही थी। शफीलिया के चेहरे को हातों से ढख रखा था ताकि हो सांस नहीं ले सके और फिर उनके मुँ में एक बैड जबरदस्ती डाल दिया। अपने माता पिता को लिवरपूल रोड स्थित किचन में शव को बांधते हुए देखा। फिर उसने अपने पिता को घर से बाहर गाड़ी ले जाते हुए देखा। उन्होंने खिडकी के बाहर अपने पिता के साथ एक बड़े सामान को देखा। उसने माना कि ये उनकी बहन का शव है। शफीलिया का क्षत्विक्षत शरीर फरवरी 2004 में केंट नदी के किनारे पाया गया था। इफ्तिखार और फरजाना एहमत को अपनी किशोर बेटी की हत्या के लिए नियूनतम 25 साल की आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई।